सो देखते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है। By what percent should the production decreases from its value in 1993। 1993 के बाद जो प्रोडक्शन है वो कितना कम हो, परसेंटेज में पूछा है इसने कितना परसेंट कम हो, so that in 1994 it equals to consumption, so that वो 1994 में जो है कंजप्शन के इक्वल हो जाए। Given that consumption increases 50% from 1993 to 1994। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, कंजप्शन को 50% इंक्रीज करा लेंगे 1993 के बाद। तो कंजप्शन हमारा कौन सा है, 44 है, तो इसका 50% क्या होगा, साफ साफ दिख रहा है, आधा हो जाएगा 22, और इसको 22 इंक्रीज करा लेंगे 94 में, तो ये कितना हो जाएगा 66। अब इसने क्या पूछा है कि प्रोडक्शन को कितना डिक्रीज करें कि वो इस वैल्यू के बराबर हो जाए परसेंटेज में। तो हमारा प्रोडक्शन कितना है पर्टिकुलर ईयर में, इसमें 122। सो 122 से हम कितना डिक्रीज करेंगे कि वो इसके बराबर हो जाएगा। सो हम देख पा रहे हैं कि 122 में से 66 को जब हम सब्ट्रैक्ट कर रहे होंगे तो ये आएगा 12 6 5, 56 डिक्रीज कर देंगे 122 पे, तो 100 पे हमारा इतना परसेंट डिक्रीज हो जाएगा। और एक्चुअल में जो ये है, ये एक्चुअल में केवल डिक्रीज आया है, और इसने एक पूछा है क्या, अगर ये पूछेगा कि डिक्रीज होके कितना आएगा तो वो, वो निकाल रहे होंगे हम। अगर ये पूछा है कि डिक्रीज वैल्यू पूछी है ओनली कि कितना परसेंट डिक्रीज होगा, तो वो ये वैल्यू हो जाएगी। तो इसको हम पहले सॉल्व करेंगे। इसने हमसे पूछा क्या है, what percent should decrease from its value, 1993 से कितना परसेंट डिक्रीज करना पड़ेगा। तो अभी तो यही पूछा है इसने, 122 से डिवाइड कर रहे होंगे हम, तो अप्रोक्सीमेट आप इसको 60 से भी डिवाइड कर सकते हैं अगर हमारे ऑप्शन दूर दूर हैं तो। 60 से जब हम करेंगे इसमें तो हमारा आंसर क्या आएगा, 280 को, ये भी और शॉर्ट हो सकता है, 140 को 3 से लगभग इसने किया है, तीन चौके बारह, दो, तीन छः अठारह, forty six point something. So ये हमारा ऑप्शन सी के इक्वल आ जाएगा। सो I hope दोस्तों ये आपको क्लियर होगा ये क्वेश्चन अभी। इसके बाद एक और लास्ट क्वेश्चन बचा है बस हमारा।
सो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, find the average annual consumption of 1988 to 1993। 1988 से 1993 तक एवरेज एनुअल कंजप्शन हमें फाइंड आउट करना है। सो कंजप्शन का हमारा स्क्वायर डिनोट कर रहा है, तो ऐड कर लेंगे 70 और 30, 100 और 60, 160 और 20, 180 और 50, 230 और 40, 270। 270 तो ये हो गया, और एक्स्ट्रा कितने हैं हमारे पास, 5 और 6, 11 और 4, 15। तो हम देख पा रहे हैं कि 285 टोटल आ रहा है, और एवरेज पूछा है तो 1 2 3 4 5 6, 6 से डिवाइड हो जाएगा, टोटल 6 ईयर्स हैं। सिक्स फोर ज़ा twenty four, four remaining, six seven ज़ा forty two and thirty six five दस thirty, forty seven point five approximate option A हो जाएगा इसमें हमारा करेक्ट आंसर। तो आई होप अभी आपको ये क्वेश्चन क्लियर होगा, और इसी तरह से जो भी आपका डाउट ग्रुप के अल-, बाद भी अगर डाउट कुछ रह जाता है किसी क्वेश्चन में तो वो मैं आपको वीडियो सॉल्यूशन के द्वारा प्रोवाइड करा दूंगा। तो वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक सब्सक्राइब शेयर ज़रूर कर दें, और जो भी अभी तक डाउट ग्रुप में ऐड नहीं हुआ है डाउट ग्रुप जल्दी से ज्वाइन कर लीजिए और अपने स्कोर को इम्प्रूवमेंट कीजिए। और बाकी आप डाउट ग्रुप ज्वाइन करेंगे उसके बाद आपको इसका बेनिफिट पता लग जाएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, मेहनत करते रहिए। Bye bye, thank you.